इस वीडियो में हम डिजिटल करेंसी से रिलेटेड उन सभी चीज़ों को जानेंगे, कैसे आप इसको लोड कर सकते हो, कैसे आप डिजिटल करेंसी किसी को भेज सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड करना है IDFC First Bank का, जिसका नाम है IDFC First Bank Digital Rupee. जैसे आप इसको इंस्टॉल करोगे, इसके बाद आपको ओपन करना है और यहाँ पे आपको एंटर का ऑप्शन दिखेगा, आपको क्लिक करना है और नेक्स्ट प्रोसेस के लिए आपको सारे परमिशंस अलाउ करने हैं। इसको ये मैंडेटरी है, बिना परमिशन अलाउ करे आप आगे नहीं बढ़ सकते। इसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशंस को आप पढ़ सकते हो। एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद आपको स्किप का बटन दिखेगा या आप नेक्स्ट नेक्स्ट करके आगे बढ़ सकते हो थ्री स्टेप्स में। इसके बाद आपको स्टार्ट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है और आपको प्रोसेस करना है रजिस्ट्रेशन का। ध्यान रहे, जिस अकाउंट नंबर, जो आपका अकाउंट नंबर IDFC bank का जिस मोबाइल नंबर से लिंक्ड है, उस पर क्लिक करके आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे ही वेरीफाई सक्सेसफुल हो जाएगा, अगर मैच हो जाता है डिटेल, तो यहाँ पे आपके सामने सक्सेसफुल का ऑप्शन आएगा। कंटिन्यू पे क्लिक करना है इसके बाद आपको, और यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए एम पिन या लॉक पैटर्न का आप इस्तेमाल कर सकते हो। गाइस ध्यान रहे, इसके बाद जो अगला प्रोसेस है, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है जो कि बैंक अकाउंट से मैच करता हो। इसके बाद कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको वॉलेट के सेटअप करना होगा। वॉलेट के सेटअप के बाद आपको यहाँ पे जो नेक्स्ट प्रोसेस दिखेगा, वहाँ पे आपको सिक्योरिटी पर्पस के लिए एम पिन या आप फिंगरप्रिंट का यूज़ कर सकते हो। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये सेट कर सकते हो। जैसे सेट करोगे यहाँ पे सक्सेसफुल का ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट लिंक करना होगा जो IDFC first saving account है। इसके बाद जैसे आप क्लिक करोगे, कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, तो यहाँ पे आपके सामने आपके बैंक अकाउंट के सारे डिटेल्स आ जाएंगे। अगर आपके पास मल्टीपल बैंक अकाउंट है तो आप कोई भी एक बैंक को सिलेक्ट करके सिलेक्ट this bank account पे क्लिक करके आप आगे बढ़ सकते हो और आपके सामने ये वॉलेट का मेन स्क्रीन आ जाएगा। सेंड से आप किसी को भेज सकते हो, कलेक्ट से रिसीव कर सकते हो, लोड पे क्लिक करके आप करेंसी को लोड कर सकते हो इस वॉलेट के अंदर। यहाँ पे ध्यान रहिए, एक रुपये के नोट से लेके दो हज़ार रुपये तक की नोट को आप लोड कर सकते हो और कॉइन्स के अंदर एक रुपये, पाँच रुपये, दो रुपये तक की कॉइन्स को आप जो लोड कर सकते हो। पेमेंट करने के लिए आप सीधा बैंक अकाउंट से डेबिट करा सकते हो या आप चाहते हो किसी दूसरे अकाउंट से अपने यूपीआई के थ्रू करना चाहे तो वो भी कर सकते हो। तो गाइस इस तरीके से आप आसानी से डिजिटल करेंसी को लोड और किसी को भेज भी सकते हो। सेंड पे क्लिक करके आप भेज सकते हो। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी।